छः हज़ार रुपये लेके हमने ट्रेडिंग स्टार्ट किया। हमारे इस ट्रेडिंग जर्नी पे कौन से दिन मेरे को प्रॉफिट होता है, कौन से दिन मेरे को लॉस होता है, मेरे ट्रेडों के पीछे क्या लॉजिक रहता है, हर एक चीज़ के बारे में आप लोगों को बताते हैं। एंड इस छः हज़ार को मैं जो है छः लाख तक लेके जाने वाला हूँ। एंड ये हमारा इस ट्रेडिंग जर्नी का एपिसोड नंबर है 41। सो आज के दिन हम लोगों ने कैसे किया, प्रॉफिट किया, लॉस किया, हर एक चीज़ के बारे में आप लोगों को बताते हैं। बट उससे पहले आपसे भाइयों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ यार अपने ओर से एक छोटा सा लाइक कर देना। कोई भी भाई चैनल पर नए हो, आपको मेरा ट्रेडिंग जर्नी ट्रेडिंग सीरीज पसंद आ रहा है, then आप लोग चाहो तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो। वैसे ये टोटली आपका पर्सनल चॉइस है। ओके, तो आज है दोस्तों 11 दिसंबर एंड आज मैंने ट्रेड किया। लास्ट डे मेरा छोटा सा प्रॉफिट हुआ था एंड उसके बाद मेरा कैपिटल जो बना था वो था सात हज़ार एक सौ तीस रुपये। तो इसी सात हज़ार एक सौ तीस रुपये को लेके आज हम लोग ट्रेड करने वाले हैं एंड देखते हैं कितना प्रॉफिट होता है या फिर कितना लॉस होता है। और एक चीज़ आप लोगों को बता दूं, रेगुलर वीडियो इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि लास्ट वीक का अगर हम लोग बात करें तो लास्ट वीक में मैं आ, दो दिन वीडियो नहीं बनाया था, तीन दिन वीडियो बनाया था, दो दिन वीडियो नहीं बनाया था। वो दो दिन मैं ट्रेड नहीं किया था। अभी मैं धीरे धीरे चीज़ों को सुधार रहा हूँ। पहले मेरा क्या माइंडसेट था कि कुछ भी हो डेली मुझे ट्रेड लेना है, लेकिन अभी चीज़ों को थोड़ा सा सुधारा मैंने। जहाँ पे मार्केट मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा वहाँ पे ट्रेड को अवॉइड करो, सिंपल। मार्केट पे सेटअप नहीं मिल रहा, ट्रेड को अवॉइड करो, बिल्कुल सिंपल। ओके, इस तरीके पे मैं चल रहा हूँ। तो इस वजह से डेली जो है वीडियो नहीं आ रहा। लास्ट वीक में पाँच दिनों में से खाली तीन ही दिन वीडियो आया था, उसमें से एक दिन लॉस किया था एंड दो दिन अच्छे खासे प्रॉफिट किए थे। एंड आज हमने ट्रेड लिया एंड आज भी मेरा प्रॉफिट हुआ एंड आज भी मैंने एक ही ट्रेड लिया। कैसे लिया वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखिए, शुरू में मार्केट में यहाँ पे अगर आप लोग नोटिस करोगे तो एक ट्रायंगल बनाया था मार्केट ने, फिर ट्रायंगल का ब्रेकआउट अपसाइड में थोड़ा सा ब्रेकआउट देके फिर नीचे गिरा था। ट्रायंगल के बाद मुझे पता था कि ब्रेकआउट होगा, बट कौन से साइड पे होगा, अपसाइड होगा या डाउन साइड होगा, इसका मुझे कोई गारंटी नहीं था। तो इस वजह से मैंने इस जगह पे ट्रेड को अवॉइड किया। मुझे समझ मतलब लग रहा था कि ऊपर जाएगा, लेकिन ये देखो ऊपर कितना बढ़िया ट्रैप किया, थोड़ा सा ऊपर गया फिर नीचे गिरा दिया। तो इसी वजह से मैंने इस जगह पर ट्रेड को अवॉइड किया। एंड इसके बाद मैं थोड़ा सा सो गया था, मार्केट देखते देखते ना मैं थोड़ा सा सो गया था। यहाँ पे हालांकि अच्छा खासा मेरा सेटअप बना था। यहाँ पे मार्केट फर्स्ट टाइम सपोर्ट लिया था, मतलब जब ओपन हुआ था। सेकंड टाइम सपोर्ट लिया था, थर्ड टाइम भी मार्केट ने यहाँ पे सपोर्ट लिया। तो यहाँ पे मेरा बाइंग का रहता है, बट मैं सो गया था तो इस कारण से ये ट्रेड मैंने मिस किया। सो एंड इसके बाद मैंने एक ही ट्रेड लिया, वो ट्रेड लिया सीधा थ्री पी एम को। आप लोग देखोगे बारह बजे के बाद से मार्केट एक चैनल में मूव कर रहा है। ओके, चैनल में मूव करते करते मार्केट ऊपर गया एंड ऊपर जाने के बाद यहाँ पे अगर आप लोग गौर से देखो तो इक्कीस हज़ार का जो लेवल है, यहाँ पे मार्केट ने तीन कैंडल बनाया, तीन से चार कैंडल बनाया, जहाँ पे इस जगह से रिजेक्शन ले रहा है। ओके, ऊपर के इस जगह से आप लोग ध्यान दोगे तो मार्केट जो है रिजेक्शन ले रहा है, मतलब यहाँ से क्रॉस करना थोड़ा सा डिफिकल्टी एंड 3 पीएम भी है और 3 पीएम से म-, पहले मार्केट पूरा अप ट्रेंड दिखाया है, तो अब लोगों को ट्रैप करेगा। पहले भी मैं ये चीज़ बहुत बार देखा हूँ, तो इसी वजह से मेरे दिमाग में ये चीज़ बिल्कुल क्लियर था कि आज तो मार्केट रैली बिल्कुल नहीं करने वाला, अपसाइड तो बिल्कुल ही रैली नहीं करेगा, करना भी होगा तो डाउन साइड करेगा, क्योंकि सब लोग यहाँ पे बाइंग का सोच रहा होगा एंड मार्केट इनको पटकेगा नीचे साइड पे। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैंने एंट्री बनाया एकदम 3 पीएम पे, और 3 पीएम पे मार्केट जब भी नीचे जाना होता ना, फिर भी नीचे जाने से पहले मार्केट एक पुल बैक लेता, ऊपर के साइड थोड़ा सा दिखाएगा कि हाँ मैं ऊपर जा रहा हूँ, सबको एंट्री कराएगा, फिर सबका एसएल खाएगा। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैं एक मिनट का टाइम फ्रेम पे चलता हूँ। मैं बस एक मिनट के लिए मार्केट में घुसा और मुझे अपना टारगेट प्रॉफिट जो है वो मिल गया। अगर आप लोग देखो अच्छे से देखना, ठीक है, एक मिनट के अंदर मुझे दो कैंडल में अपना प्रॉफिट लिया और मैं निकल आया मार्केट से, ठीक है। मार्केट में अगर आप लोग ध्यान से देखोगे तो ये है 3 पीएम वाला कैंडल, ठीक है। 3 पीएम वाले कैंडल पे मार्केट एकदम 21,000 के टॉप तक टच किया। तो जैसे ही ये ऊपर गया, मेरा व्यू क्लियर था कि मार्केट यहाँ से नीचे जाएगा, तो जैसे ही ये ऊपर गया मैंने इस जगह पे अपना एंट्री बनाया, पी लिया था, पी लिया था, ओके। और मेरा एसएल था, मतलब माइंड में एसएल चल रहा था कि थोड़ा सा भी ये ऊपर कैंडल क्लोज कर देगा तो मैं निकल जाऊंगा, ट्रेड से निकल जाऊंगा, अ, 2-3 पॉइंट का जितना भी एसएल बनता है दे के मैं मार्केट से जो है निकल जाऊंगा। एकदम टॉप पे मैंने बाय किया, सेल किया, सॉरी, मतलब पी लिया, ओके। अब पी सी का भी अलग बाय सेल होता है, पी का भी अलग बाय सेल हो-, होता है, कंफ्यूज हो जाओगे। इस जगह पे मैंने पी बाय किया, ओके। पुट बाय करने के बाद मार्केट ने सीधा यहाँ से सीधा यहाँ तक का मुझे प्रॉफिट दे दिया, इस पॉइंट तक का। ये वाला कैंडल का नीचे का विक देख सकते हो। तो मैंने एंट्री जिस जगह पे किया, एंट्री करने के बाद मुझे पता था पोजीशन बहुत ज़्यादा रिस्की है, तो मैं सीधा अपना एसएल जो है, एंट्री करने के बाद मुझे 2-3 रुपए प्रीमियम ऊपर मिल रहा था। जैसे सपोज, सपोज के लिए बता रहा हूँ, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है। सपोज मैंने 130 के प्रीमियम पे एंट्री किया, तो एंट्री करने के बाद ही प्रीमियम चलने लगा 132, 133 ऐसा। तो मैंने क्या किया, सीधा ऐसे लगाया एकदम कॉस्ट टू कॉस्ट, ताकि मेरा लॉस ना हो, प्रॉफिट ना हो चलेगा लेकिन लॉस ना हो। सीधा कॉस्ट टू कॉस्ट मैंने ऐसे लगाया। एंड इसे लगाने के बाद देखे कि मुझे 6 पॉइंट इजी मिल रहा है, 7 पॉइंट पे चल रहा था। मतलब सपोज 130 पे मैंने एंट्री किया था, 137 पे चल रहा था मार्केट। तो मैंने सीधा क्या किया, 136 पे इसे लगा दिया कि मेरा 3 पॉइंट का जो टारगेट है वो मुझे मिल जाए। तो यही 1 मिनट के अंदर मेरा टारगेट भी हिट हो गया, पैसा भी मिल गया। मतलब मेरा देखो डेली का टारगेट रहता है कि, अ, 300 रुपीज़ मुझे डेली का प्रॉफिट करना रहता है, उससे ज़्यादा प्रॉफिट मुझे चाहिए नहीं। 300 रुपीज़ प्रॉफिट हो जाए market close, and 150 rupees loss हो जाए मार्केट क्लोज, ये मेरा टारगेट रहता है। तो मेरा 300 रुपीज़ प्रॉफिट हो गया था, मार्केट मैंने क्लोज कर दिया। हालांकि मार्केट उसके बाद थोड़ा बहुत और ऊपर गया था, फिर नीचे गिरा था। मार्केट यहाँ पर साइडवेज रहा, नीचे थोड़ा बहुत भी आया। 3 पीएम मतलब आज फुल्ली फुस था एंड थोड़ा सा एस लैंडिंग वाला सीन भी था 3 पीएम पे, ओके।
मेरा ट्रेड अच्छा खासा यहाँ पे निकल गया, यहाँ पे दो कैंडल पे, और मैं इजीली एग्जिट हो गया। और हाँ, एक चीज़ और बता दूँ आप लोगों को, अगर यही ट्रेड आप लोग ज़ीरोधा या धन के थ्रू लेते, मतलब मैं आप लोग क्या, मैं अगर यही सेम ट्रेड ज़ीरोधा या धन ऐप के थ्रू लेता, पता है मेरा प्रॉफिट कितना होता? 300 नहीं होता। छः पॉइंट कैप्चर, निफ्टी में छः पॉइंट कैप्चर करने के बाद भी मेरा प्रॉफिट रहता 250, 50 रुपीज़ ब्रोकरेज लग जाता। तो अगर आप लोग भी ऐसे ही ब्रोकरेज से परेशान है देन मेरे तरह ना एम स्टॉक यूज़ कर सकते हो। एम स्टॉक बहुत बढ़िया एप्लीकेशन है, इसमें ब्रोकरेज बिल्कुल भी फ्री रहता है। डिस्क्रिप्शन में एम स्टॉक का लिंक है, अगर आप लोग भी चाहते हो आ, करना, मतलब ब्रोकरेज फ्री ट्रेडिंग करना, देन डेफिनेटली एम स्टॉक पे जाके जो है अकाउंट बना सकते हो, ठीक है। एम स्टॉक मैं पिछले 2-3 महीनों से यूज़ कर रहा हूँ, कोई भी इशू नहीं है इस ऐप में, परफेक्ट रन कर रहा है, कोई भी इशू नहीं, मतलब मुझे पर्सनली कोई भी इशू दिखा नहीं अभी तक। बाकी आप लोग देख लेना, अगर ब्रोकरेज से परेशान हो तो डेफिनेटली शिफ्ट जो है कर सकते हो। और हाँ, कमेंट करके बताओ आप लोगों का आज प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ कि कैसा क्या गया। अगर हेवी प्रॉफिट किए वो भी बताओ, हेवी लॉस किए वो भी बताओ। होप्स हो कि आप लोग हेवी लॉस नहीं करते हो, लॉस जितना कम हो सके उतना ही किया करो, और क्या ही बोले। तो आज के वीडियो बस इतना ही, आगे मिलता हूँ एक फ्रेश न्यू वीडियो से, तब तक के लिए स्टार्ट एंड बाय बाय।